Singapore के एक छोटे से गाँव changi के पास स्थित एक अस्पताल जिसे changi अस्पताल के नाम से जाना जाता है, ऐसा ही एक स्थान है जहाँ भूत प्रेतों का वास है। इस अस्पताल में जितने भी लोगों की जानें गईं, आज वो एक आत्मा बनके यहाँ आने वाले हर इंसान को अपने पास न आने की चेतावनी के तौर पर उन्हें डराती हैं। अस्पताल से कब्रगाह बने changi अस्पताल का इतिहास। इस अस्पताल का निर्माण वर्ष 1930 में सैनिकों के इलाज के उद्देश्य से करवाया गया था। उस समय यह मिलिट्री अस्पताल हुआ करता था और द्वितीय विश्वयुद्ध के बाद इस पर जापान का कब्जा हो गया था। उस समय हजारों की संख्या में जापान के घायल सैनिक इस अस्पताल में लाए गए थे, लेकिन उस समय मेडिकल सुविधाएँ कुछ खास उपलब्ध नहीं होती थीं, इसलिए जितने सैनिक यहाँ भर्ती हुए थे उनमें से ज़्यादातर की मौत हो गई थी। अस्पताल में हो रही इन्हीं मौतों के कारण एक भयानक बीमारी ने अस्पताल के सभी लोगों को अपनी चपेट में ले लिया था। इस बीमारी की चपेट में आने के बाद कई नर्सों और चिकित्सकों की मौत हो गई थी और कहते हैं आज उन्हीं की आत्माएँ इस अस्पताल में भटकती रहती हैं। स्थानीय लोगों के अनुसार यह जगह मनहूस है और मृत आत्माओं की ताकतों को यहाँ बहुत आसानी से महसूस किया जा सकता है। अस्पताल में एक नर्स के साय को अक्सर देखा जाता है। कहते हैं एक जवान का इलाज करते समय उस नर्स से कुछ गलती हो गई थी, जिसकी वजह से जवान के परिजनों ने उस लड़की को खूब पीटा और उस समय वो नर्स गर्भवती थी तथा बुरी तरह जख्मी हो जाने के कारण वो नर्स वहीं तड़प तड़प कर मर गई और वह उसी गर्भवती अवस्था में अस्पताल के चक्कर काटती है और रात के समय हर आने जाने वाले को दिखाई देती है। कहते हैं इस अस्पताल के चारों ओर रूहों का जाल बिछा है। ये जाल इतना मजबूत है कि इसे पार कर पाना वाकई मुश्किल है। चौकीदार से लेकर स्टाफ तक वहाँ हर आत्माएँ अपना वही पुराना रोल निभा रही हैं जो वह जिंदा होने पर।